Dear children, today we are going to learn one story from the subject संस्कारी भारण. आज की स्टोरी है गुरुनानक्ची पर. गुरुनानक्ची कैसे थे, उनका जीवन चरित्र क्या था, वो आज हम देखेंगे इस कहानी के द्वारा. लाहर जिल्ले के तलवनजी गाओं जहां कालूजन, पटवारी और माता तुरुपताजी के गर एक महापुरुष का जन्व हुआ. 15 अपरल सन 1451 यह महापुरुष यानि सिक्धर्म के प्रत्थम गुरुनानक्ची यह सिक्धर्म के प्रत्थम नानक्ची थे. गुरुनानक बच्पन से ही परुपकारी और दयालू थे. जिब घर में से मिठाई मिलती थी, तो वे क्या करते? वो दोड़ कर बाहर जाते और सब को बाढ़ती थी. उन्होंने पंडितों से हिंदी, संस्कृत तथा पार्सी भासा का अभ्यास किया. वेद और कुरान दोनों धर्भकरंत पड़ी. और इस महापुरुष के प्रफाव से उन्हें पढ़ानी वाले तेनों पंडितों के शिश्य बन गए. जो उनको पढ़ानी आये थे, वो उनक के शिश्य बन गए. ऐसे महापुरुष के खेल भी अलोकिक होते हैं. जब तब नानक्ची कहते कि आप मन में परमात्मा की नाम का जाप करो, सीधे बैटो. प्रत्य एक बच्चे को पदमासन में पिठा के समाधी का अनुभव करवाते थे. अकेले ही भगवान के जाप करते गुरु नानक के पिता दुकान चलाती थी. उनके पिता ने सोचा कि गुरु नानक कुछ काम सीखे तो अच्छा है. इसलिए दुकान पर बिठाया. कोई ग्राहक आये तो अच्छे से तोल कर किराना देना. ऐसा उनके पिता जी ने कहा. और क्या हुआ फिर? वे बाहर चली तो संभाल लेना क्या कर. इतने में इक ग्राहक आये. नानक ची गिंती करने लगे. एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, तेरा, तेरा आते ही पुरुग. नानक का आया, तो अखंड ध्वनी निकलने लगी. तेरा, तेरा, तेरा. ऐसे तेरा बोलते ही पूरा दिन निकाल दिया. शाम होते होते, दुकान में जितना भी आटा था, सब दोल दिया. सिख धर्म में तेरा का अर्थ होता है. परमात में के पिता जी आये. उन्होंने दे तोल दिया. दुकान खाली कर दी. और ये तेरा, तेरा क्या है? तब गुरु देव ने कहा, पिता जी तेरा से आगे कोई अंख ही नहीं है. नानक का ऐसा भक्ति पराया स्वभावता. काम करते-करते भी नाम स्मरण में लग जाते थे. गुरु नानक का लक्ष था भगवान की भक्ति और वानव की सेवा. देखिए, दुक्यों की मदद करना. नानक की पिताजी ने सोचा कि नानक को दूसरी जिमदारी दो. पिता ने कहा, बेटा आप खेत में जाओ. खेत संचालन और पक्षियों को उड़ाते रहना. गुरु देव को तो जैसे मन चाहा काम मिल गय गुरु देवने सोचा कि परुपकार कर सको ऐसा काम मिला है. अब मज़ा आएगा. पक्षियों को खेत में दाना चुकते देखवें बहुत खूश होते थे. वह पक्षि कितने आनन पुर्वग खाते हैं. ये देखकर नानक जी गाने लगी. राम की चिडिया राम काखी. खाले चिडिया भर-भर बे. गुरु नानक ने देश विदेश में कुल पाच बार यात्रा की थी. वे मानते थे कि भगवान सर्वत्र है. भगवान को एक स्थान में नहीं है. वो बात समझाने के लिए उनकी मक्का यात्रा का प्रसंद याद लायक है. गुरु देव मक्का की यात्रा पर गए थे. वे ठके हारे सो गई. तब किसी ने आकर उन्हें चगाया और क्रोधित स्वर में कहा कि तुम को शरम नहीं आती. कि तुम काबा शरीफे बाजो पैर लंबे करके सो गए हो. आपकी हिम्मत कैसे हुई? गुरु नानक न सुनकर पानी पानी हो गए. आगे कुछ बोल ही न पाए. गुरु नानक की बात समझाने के शैली अनोखी थी. वह यह प्रसंग के जरिये नानक जी ने समझाया कि भगवान सर्वत्र है. गुरु का उपदेश पाँचवे गुरु जी अर्जुन देव ने संग्रहित किया है गुरु का उपदेश पाँचवे गुरु जी अर्जुन देव ने संग्रहित किया है. यह संग्रह ग्रंत साहे नाम से प्रसिद्ध है. गुरुद्वार में इस ग्रंत की पूजा की जाती है. वहां मुर्ती नहीं होती. उन्होंने जप जी नामक एक ग्रंत स्वयम लिखा ह स्वंस्कृत में निराकार, मिमासा और अद्बुत गीता दो गरंत लिखी है. गुरुदेव ने इर्शा, बैर, लोग में फसे विश्व को सांधी का संदेश सुनाने के लिए 25 साल तक विहार किया और कतारपूर आई. यह नगर उन्होंने ही बसाया था. गुरुनानक ने नेड़े लिया कि अब मुझे कहीं कार्य करना, नहीं, अब मुझे वही कार्य करना है जिसका मैं उपदेश देता हूँ. और कतारपूर में उन्होंने लंगर खुला. उच नीच के भेदबाव बिना यहां सब को भोजन देते थे. लंगर का मतलब होता है एक खाना खाने की ववस्ता जहां कोई भी जाती पाती के बेदबाव बिना वहां खाना आके खा सकता है. जो कोई भूके दुखी लोग आते वहां प्रत्य के लिए स्थान था. नानक जी उनको कहते थे सेवा करो और भोजन पाओ. इस तरह दिन को भोजन और रात को भजन का कारिकरब रहता था. गुरुदेव वृद्ध हुए. उन्होंने गुरुगद्दे के स्थापना की. पर उनके पुत्र को पसंद नहीं किया. नानक ने अपने पुत्र को कहा कि गौशाला साफ करनी है. पर पुत्र ने ना कह दिया. उसी समय वहां अंगदेव आया. गुरुदेव ने उसे अंगदेव के सर पर रख दी. यह देखकर उसके पुत्र को बहुत दुख हुए. गौशाला का कच्रा उठाने को तयार नहीं. वह मेरे शीश्यों की जिमेधारी कैसे निभाएगा. इसलिए अंगदेव इस गद्धी का वारिस बनेगा. और उसका नाम होगा गुरु अंग दोनों प्रमा प्रेणा दाई हैं. उनकी फैलाई वानवता की महा कर प्रेम आज भी दिव्य शंदेश दे रही हैं. सिख दर्म में आदि गुरु के रूप में आज भी सब उनको याद करती थे. ऐसे थे गुरु नालची. उनको वो परोकार थे. उनको किसी कोई भी दुख कि हो वो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था. ठीक है? तो चलिए अब हम लिखते हैं इसके इसमें से question answers और filling the blanks.